हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार DREAM COMPETITIVE CLASSES में। तो आज हम लोग इस छोटे से क्लास में एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं, डायरेक्शन का एक ऐसा तरीका, चाहे कैसा भी सवाल हो, आप डायरेक्शन को बिल्कुल चुटकी बजाते आप सॉल्व कर सकते हैं इस सवाल को। आइए शुरुआत करते हैं। कोई भी सवाल हो, बिना DIAGRAM बनाए, बिना कोई फिगर बनाए आप डायरेक्शन के सवाल को आसानी से बना सकते हैं। और ये जो है सफलता सीरीज के नाम से ये सीरीज चलेगा। ये केवल 10 मिनट की क्लास, 15 मिनट की क्लास होगी और आपका ओवरऑल चैप्टर का एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आइए शुरुआत करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और अब तक की सबसे खतरनाक ट्रिक होने वाली है आप सभी के सामने। आइए, तो आज का सबसे पहला सवाल, एक बार सब लोग शेयर करिएगा, क्या जल्दी जल्दी शेयर करिए, क्योंकि ज़्यादा बड़ा क्लास ये नहीं होगा, छोटी सी क्लास होगी आपको एक नॉलेजफुल वीडियो देने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला, चलिए ध्यान से समझिएगा क्या करेंगे आप। चलिए आ जाइए, समझिएगा। कहता एक व्यक्ति दक्षिण की ओर जा रहा है, स्टार्टिंग में कि व्यक्ति घर से निकला और किस दिशा में जा रहा है ये दिया हुआ है ऑलरेडी क्वेश्चन में, ठीक है, याद रखिएगा। एक व्यक्ति जो है दक्षिण की ओर जा रहा है, 200 मीटर चलने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ता है। कहाँ मुड़ता है? दाएं तरफ मुड़ता है। चलिए, जब भी इस प्रकार का सवाल आपके सामने सवाल आए और आपसे दिशा पूछ लिया जाए, सिंपल सा लॉजिक लगाना है। स्टार्टिंग का क्या दिशा है ये आप देख लीजिए क्वेश्चन में। कहिएगा स्टार्टिंग में दिया हुआ है कि ये दक्षिण दिशा की तरफ जा रहा है। कहाँ जा रहा है बाबू? कहिएगा दक्षिण दिशा की तरफ ये जा रहा है। चलिए एक बार सब लोग शेयर करिएगा जल्दी जल्दी, आ जाइए। कहिएगा स्टार्टिंग का दिशा दिया हुआ है कि दक्षिण दिशा में जा रहा है, बहुत अच्छी बात है। चलिए इस चीज को हम लिख लेते हैं, दक्षिण दिशा में जा रहा है। 200 मीटर चलने के बाद वह अपने दायां मोड़ लेता है। जब आपसे दिशा केवल पूछा जाए तो आपको कितना मीटर चला उससे कोई मतलब है नहीं। क्यों? क्योंकि हमसे केवल दिशा पूछा गया है, साफ साफ कहा गया, बताइए अब वह किस दिशा में जा रहा है, उसका चेहरा किस दिशा की तरफ है ये पूछा गया। आप क्या करेंगे? सिंपल सा लॉजिक लगाना है, जहां जहां ये मुड़ेगा केवल उसी को लेना है। कहिएगा 200 मीटर चलने के बाद ये दायां मुड़ा क्या? बिल्कुल, तो आपको केवल यहां पर दायां लिखना है। क्या लिखना है? दायां। चलिए हमने दायां लिख दिया, आ जाइए। फिर क्या हुआ? फिर 80 मीटर चलता है और फिर वह दायां मोड़ लेता है। हमने क्या कहा? जहां जहां मुड़ेगा हम केवल वही चीज लिखेंगे। फिर से दायां मुड़ा, चलिए हमने फिर से दायां लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं सर, आगे बढ़िए। फिर 100 मीटर चलता है वहां से दायां मुड़ने के बाद, फिर अंत में क्या करता है, एक बार बायां मुड़ जाता है। फिर से क्या मुड़ा? बायां मुड़ाना, तो आपको केवल मोड़ लेना है, तो बायां हमने लिख दिया।
आ जाइए, 50 मीटर चलता और अंत में फिर से वह बायां मोड़ लेता है, एक बार फिर से वह बायां मुड़ता है। कहाँ मुड़ता है बाबू? कहिएगा बायां तरफ मुड़ता है। कोई दिक्कत? अब कहता है अब बताइए अंतिम में उसका चेहरा किस दिशा की तरफ है। क्या हमने कुछ एक्स्ट्रा किया? नहीं सर, जो क्वेश्चन में था दक्षिण दिशा, स्टार्टिंग का दिशा हमने लिख लिया। पहले दायां मुड़ा, हमने दायां लिखा, फिर दायां मुड़ा दायां लिखा, बायां मुड़ा बायां लिखा और बायां मुड़ा बायां लिखा। इतना तो हमने क्वेश्चन से ही लिखा, कुछ एक्स्ट्रा हमने नहीं करा। अब क्या करेंगे? अब याद रखिएगा कि एक दायां एक बायां खत्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसका मतलब सेम दिशा होता है, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा यहाँ पर एक दायां एक बायां आपस में कट जाते हैं, तो एक दायां और एक बायां को काट दीजिए। कोई दिक्कत है क्या काटने में? नहीं है। आ जाइए, एक दायां एक बायां हो गया खत्म। क्या कुछ बचा? नहीं बचा। मतलब आपका जो लास्ट में जो दायां बायां वाला हिस्सा वो कुछ नहीं बचा, जीरो बचा। मतलब जिस दिशा की तरफ वो व्यक्ति शुरू में निकला था अभी भी उसका चेहरा उसी दिशा की तरफ है, क्योंकि अंत में वो कुछ भी नहीं बचा, अंत में कुछ भी नहीं बचा, इसीलिए हम कहेंगे कि अभी भी उसी दिशा में है जिस दिशा की तरफ वो निकला था। तो आंसर इसका दक्षिण आ जाएगा। क्या कोई दिक्कत? क्या इस टाइप से हर सवाल बना सकते हैं? बिल्कुल, जहां पूछे फेस की डायरेक्शन आप आसानी से बता सकते हैं। आइए दूसरा सवाल। क्वेश्चन पढ़ना सबसे बड़ा गुनाह है, आप सिंपल सॉल्व कर सकते हैं यहां पर। चलिए आइए, हाँ ये कोई सेट प्रैक्टिस नहीं है इसलिए इसको हाइड कर दिए। चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कहता है, इसको बनाइए। एक छोटे से सवाल से एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं आप। हमने क्या कहा, स्टार्टिंग में किस दिशा की तरफ जा रहा है, केवल हमें वो चाहिए। पढ़िए क्वेश्चन, कहता है एक व्यक्ति उत्तर पूर्व दिशा की तरफ जा रहा है, क्या स्टार्टिंग का दिशा दिया है? बिल्कुल, तो यहां लिख दीजिए उत्तर और पूर्व। आगे बढ़िए, उत्तर पूर्व दिशा की तरफ जा रहा है, 80 मीटर चलने के बाद अपना दायां मोड़ लेता है, तो हम केवल यहां पर दायां लिखेंगे, जहां जहां मुड़ेगा हमें केवल वही चीज लिखना है। क्लियर आता है ना लिखने? देखिए यहां दायां है तो दायां हमने लिख दिया। 50 मीटर चलता है फिर वह बायां मोड़ लेता है, तो कहिएगा हम बायां लिख देते हैं। फिर 70 मीटर चलता और फिर से दायां मुड़ा, तो हम केवल दायां लिखेंगे। हम क्या लिखेंगे? केवल दायां लिखेंगे, तो दायां हमने लिख दिया। फिर 40 मीटर चलता और अंत में वह बायां मुड़ता है, तो फिर से बायां लिख दीजिए। आ जाइए, अंत में क्या करता है, वह बायां मोड़ लेता है। अंतिम में कहाँ मोड़ा कहिएगा, फिर से बायां आया तो एक बार फिर से हम बायां लिख देंगे। क्या अब कहीं कोई मोड़ पर वो मुड़ा? नहीं मुड़ा तो हम नहीं लिखेंगे। कह रहा अब बताइए वो किस दिशा में चल रहा है। हमने आपको बताया, हमने आपको बताया कि एक दायां एक बायां आपस में कट जाते हैं, ठीक से कटेगा ही, नहीं कटेगा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आ जाइए, एक दायां एक बायां यहां खत्म। सर यहां तो एक बायां बच गया, कोई बात नहीं, यहां बायां बचा ना तो यहां बायां लिख दीजिए आप। पूरा जहां तक कटता है वहां तक काटिए। अगर दो बायां बचता तो दो बार बायां लिख देते, तीन बार बायां बचता तो तीन बार बायां लिख देते। अब क्या करेंगे, यहां तो हमसे दिशा पूछा है। आ जाइए, क्या आप जानते हैं डायरेक्शन का मैप कैसा होता है? आइए हम बताते हैं आपको। कहिएगा ये रहा डायरेक्शन, और इसमें हम जानते हैं कि ऊपर होता है उत्तर, नीचे दक्षिण, ये हो गया आपका पूरब और ये हो गया पश्चिम। क्लियर है? अब बताइए, व्यक्ति उत्तर पूरब दिशा में निकला था, उत्तर पूरब दिशा कौन सा है? ये उत्तर, ये पूरब, क्या इसके बीच वाली दिशा को ही उत्तर पूरब कहेंगे? जी हाँ, यही उत्तर पूरब है। अब आप जानते हैं कि ये जो है 90 डिग्री का एंगल बनाता है, तो इसका मतलब ये 45 और ये भी 45 है। अगर यहां से हम बायां मोड़ दे तो इसकी दिशा क्या हो जाएगी? क्योंकि उत्तर पूरब का बायां ही अंतिम दिशा को दर्शाता है, याद रखिएगा। तो उत्तर पूरब दिशा में जा रहा है, अगर दायां मोड़ेंगे तो नीचे आएगा, नहीं सर बायां मोड़ना है, तो बायां मोड़िएगा तो कहां आ जाएगा? कहिएगा बायां मोड़ेंगे तो बायां तो सब है, बायां तो ये भी है, ये भी है, ये भी है, नहीं, बायां का मतलब हमेशा 90 डिग्री होगा। तो कहिएगा जब यहां है तो बायां मुड़ेगा तो डायरेक्ट यहां आ जाएगा, क्योंकि हर हाल में 90 डिग्री को ही बायां या दायां कहते हैं। तो ये 45 और ये 45, कहिएगा बायां मुड़ेगा तो डायरेक्ट इस दिशा की तरफ वो व्यक्ति चलाएगा। अभी वो यहां पर खड़ा है और इस दिशा को किस नाम से जानते हैं? उत्तर पश्चिम। तो आइए अंतिम दिशा को हम उत्तर पश्चिम नाम देंगे। क्या देंगे? उत्तर पश्चिम दिशा की तरफ अभी वर्तमान में फेस करके खड़ा है, तो आंसर आपका उत्तर पश्चिम आ जाएगा। बताइए क्या किसी को कोई दिक्कत? मजा आ रहा है? समझ में आ रहा है? क्या है ना समझ, खतरनाक ट्रिक इसको सॉल्व करने का? बिना कोई मेहनत डायरेक्ट आंसर आ रहा है आपका। एक और सवाल इसी पर हम आपको देंगे, फिर इसी में हम थोड़ा सा टाइप चेंज करेंगे। आइए एक और सवाल, क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, डायरेक्ट आंसर देना है। अगर फेस का दिशा पूछा जाए, चुटकी बजाते निकाल सकते हैं आप, कैसे निकालेंगे बताइएगा। कोई DIAGRAM का जरूरत नहीं है, सिंपल बनाइए। चलिए देखिए क्या कहता है, केवल स्टार्टिंग का दिशा से मतलब है। कह रहा है एक व्यक्ति उत्तर पूरब की तरफ जा रहा है, लिख दीजिए उत्तर पूरब। दोनों सेम क्वेश्चन है क्या? नहीं, अलग है। उत्तर पूरब दिशा की तरफ कोई व्यक्ति जा रहा है।
सत्तर मीटर चलने के बाद वह बायां मोड़ लेता। हमें सत्तर मीटर से मतलब नहीं है क्योंकि हमसे दूरी नहीं पूछा, दिशा पूछा है, तो इससे कोई मतलब नहीं है, हमें केवल बायां से मतलब है। तो यहाँ पर शॉर्ट में बायां लिख दीजिए, केवल बा लिख दीजिएगा तो भी काम हो जाएगा क्योंकि बायां है इसका मतलब। तीस मीटर चलने के बाद वह पुनः बायां मुड़ता है, फिर से बायां लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पचास मीटर चलता है, फिर वह दायां मोड़ लेता है। हमें केवल मुड़ा हुआ जहां जहां मुड़ रहा है ना उस डायरेक्शन से मतलब है। आ जाइए, फिर क्या करता है, पचास मीटर चलता है और अंत में बायां मुड़ता है, तो अंत में आप बायां लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब कहता है व्यक्ति का जो मुख है वो कौन सी दिशा में है, ये पूछ लिया गया है। कोई दिक्कत? आप जानते हैं एक बायां एक दायां खत्म हो जाता है, तो यहां पर क्या बचा? कहिएगा बायां बायां काट सकते हैं सर, नहीं कटेगा, दायां दायां नहीं कटेगा, तो आपके पास क्या बच गया? कहिएगा दो बायां बच गया, हमारे पास दो बायां बच गया। अब उत्तर पूरब का दो बार बायां मोड़ देंगे तो हमारी दिशा क्या होगी? अंतिम दिशा को दर्शाएगा, याद रखिए। तो आ जाइए, ये है आपका मैप। अब अभी व्यक्ति का, व्यक्ति जब घर से निकला तो दिशा, उसका फेस का दिशा कौन सा था? कहिएगा उत्तर पूरब, यानी व्यक्ति यहां पर था क्या? बिल्कुल यहां पर था, बिल्कुल व्यक्ति यहां पर अभी है वर्तमान में, है ना, प्रेजेंट में, सॉरी स्टार्टिंग में यहां पर था व्यक्ति। अब क्या हुआ, इसको दो बार बायां मोड़ना, ये दो बायां आया कहां से? पूरा कटने के बाद आया सर, दो बार बायां। अब दो बायां का मतलब ही दिशा विपरीत होता है, नहीं पता कोई बात नहीं, दो बार बायां मोड़िए। कहिएगा एक व्यक्ति यहां है, एक बार बायां मुड़ेगा तो यहां आ जाएगा, बिल्कुल ये तो एक बार बायां मुड़ा, हमें दो बार चाहिए, तो पहला बार बायां मुड़ गया। फिर अब व्यक्ति यहां आ गया, अब फिर से इसको बायां मोड़ेंगे तो क्या होगा, दिशा डायरेक्ट विपरीत बताए थे ना, डायरेक्ट विपरीत हो जाएगा, मतलब व्यक्ति का चेहरा अब यहां आ जाएगा। तो दो बायां का मतलब ही होता है 180 डिग्री, क्योंकि एक बायां एक दायां का मतलब 90 डिग्री, तो दो बायां का मतलब 180। आपने, आपको नहीं पता तो कोई बात नहीं, एक बायां हमने यहां से यहां लिया और एक बायां यहां से यहां ले लिया, क्या किसी को कोई दिक्कत? देखिएगा, एक बायां यहां से और एक बायां यहां से, क्या दो बायां मतलब हो गया यहां से यहां तक 180 डिग्री, मतलब दिशा विपरीत। अब इस दिशा को क्या कहेंगे, ये दक्षिण ये पश्चिम, तो आंसर आपका दक्षिण पश्चिम आ जाएगा, आंसर आपका दक्षिण पश्चिम आ जाएगा। क्या ऐसा सवाल आपके सामने आएगा तो कभी आपसे गलत होगा क्या? नहीं होना चाहिए। आइए इसी में थोड़ा सा टाइप चेंज करते हैं, आ जाइए आ जाइए। क्वेश्चन बहुत बड़ा है सर, नहीं बनेगा, हम कहेंगे आप ही से बनेगा और किसी से नहीं बनेगा। आइए टाइप हमने चेंज कर दिया। डायरेक्शन का कोई भी सवाल गलत नहीं होना चाहिए, पढ़ के बताइए एक बार जल्दी। देखिए ट्राई करिए एक बार।
चलिए फटाफट बता दीजिए। देखिए क्या कहता है, कहता है एक व्यक्ति किसी दिशा में चलना प्रारंभ करता है, क्या वो दिशा पता है? नहीं पता। अभी तक जो कुछ भी हम पढ़ रहे थे उसमें क्या था, स्टार्टिंग का दिशा पता था, अंतिम का पूछा जा रहा था। यहां स्टार्टिंग का दिशा ही गायब है। मान लिया जाए किसी दिशा की तरफ वो चलना शुरू किया था, नहीं पता, हमने उसको वाट मान लिया। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, जिस किसी दिशा की तरफ आप आंख बंद करके वो निकल गया। 120 मीटर चलने के बाद वह दायां मुड़ता है। हमें केवल डायरेक्शन से मतलब है कि कहां मुड़ा, तो आप केवल दायां लिख दीजिए। हमें ये दिशा, स्टार्टिंग वाला दिशा नहीं पता, ये दिशा किस दिशा में चला था नहीं पता, यही तो पूछा पूछा है लास्ट में। ठीक है, 120 मीटर चलने के बाद दायां मोड़ लिया, आ जाइए। फिर 60 मीटर चलता है, इसके बाद बायां मुड़ता है, आप बायां लिख दीजिए, आ जाइए, आगे बढ़िए। 50 मीटर चलता है, फिर दायां मोड़ लेता है, आप केवल दायां लिख दीजिए, आगे बढ़िएगा। 60 मीटर चलता है, इसके उपरांत फिर वह बायां मुड़ता है, तो आप केवल बायां लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। 70 मीटर चलता है और फिर वो अपनी बायां मोड़, बायां तरफ मुड़ता है, तो यहां से फिर से हम बायां लिख देंगे। कुछ नहीं, केवल जो क्वेश्चन में कह रहा है वही लिखना है। अब कहता है फिर 60 मीटर चलता है, अब अंत में उसे पता चला कि हम कौन सी दिशा में जा रहे हैं, तो उसे पता चला कि ये तो उत्तर पूरब दिशा में हम आ गए, यानी अंतिम में वो किस दिशा में है ये पता चल गया क्या? बिल्कुल। इसको अब ज्ञात हुआ कि ये उत्तर पूरब की तरफ अभी वर्तमान में इसका चेहरा है। आपसे पूछा वो कौन सी दिशा में फेस करके निकला था, स्टार्टिंग का दिशा पूछ लिया गया, हम कैसे करेंगे? कहिएगा अभी तक के सवाल में सर स्टार्टिंग का दिशा दिया होता था, अंतिम का पूछा जाता था। अब यहां अंतिम का पता स्टार्टिंग का पूछ लिया गया, क्या तरीका चेंज होगा? थोड़ा सा चेंज होगा, है ना। आ जाइए, यहां तक तो आपने क्वेश्चन ही लिखा, आ जाइए। कहिएगा एक दायां एक बायां यहां भी कटेंगे, बिल्कुल सेम टाइप है, एक दायां एक बायां यहां भी कटेगा। अंतिम में क्या बचा? बायां बचा। अंतिम में क्या बचा? बायां। अब ध्यान से हमारी बात को सुनिए, सबसे बड़ा मूल मंत्र, जब भी आपका स्टार्टिंग का दिशा पता हो अंतिम का पूछा जाए तो सिंपल तरीका, अंतिम में जो बचता है इस दिशा को उतना घुमा देना है।
सही है? कब? जब स्टार्टिंग का दिशा पता हो, अंतिम पूछा जाए, कुछ नहीं करना, जितना बायां दायां जो भी आए उतना आपको मूव कर देना है। लेकिन यहां पर क्या हुआ, स्टार्टिंग का पूछा गया है और अंतिम का दिशा पता है, तो आप इसका मतलब सर उस सवाल का डायरेक्ट उल्टा ये क्वेश्चन है, बिल्कुल उल्टा क्वेश्चन है। तो अंतिम में जो कुछ भी आएगा, बायां दायां, चार बायां पांच बायां, जो कुछ भी आएगा, आप सीधा उसका दिशा चेंज कर दीजिए। मतलब ये बायां है, अब इसका नाम चेंज होकर के हो गया दायां। सर समझ में नहीं आया, स्टार्टिंग का दिशा नहीं पता, अंतिम का पूछा जाए तो अंतिम में जो भी आए उसको उल्टा कर दीजिए। बायां आएगा तो दायां बना देना है, अगर यहां दायां रहता तो बायां बना देते। अब उत्तर पूरब का दायां ही इसका स्टार्टिंग का दिशा को दर्शाएगा। तो बताइए, ये रहा आपका मैप, ये उत्तर है, ये पूरब है, यहाँ व्यक्ति जो है चेहरा वर्तमान में इसका फेस यहाँ पर है। अगर ये दायां मुड़ेगा, सर बायां क्यों नहीं, क्योंकि इसका डायरेक्शन अब चेंज हो गया, अब ये दायां मुड़ेगा। तो बताइए उत्तर पूरब का दायां क्या होता है? ये उत्तर पूरब है, दायां हाथ यहाँ जाएगा, दायां नीचे जाएगा। आपको बताए थे कि दायां मतलब 90 डिग्री, तो यही तो है 90, 45 45 90, मतलब अब व्यक्ति का चेहरा यहाँ पर है। समझ में आया? अब इस दिशा को क्या कहिएगा, क्या कहिएगा? ये पूरब, ये दक्षिण, तो दक्षिण पूरब की तरफ फेस करके निकला था, तो आंसर इसका दक्षिण पूरब आ जाएगा। सर आधा समझ में आया, आधा नहीं आया, अभी तीन सवाल है, आराम से आ जाएगा। क्या बात समझ में आ गया? आधा समझ में आया, दस परसेंट, कोई बात नहीं, सौ परसेंट आ जाएगा। एक और सवाल इस पर करिए, स्टार्टिंग का दिशा नहीं पता, अंतिम का दिशा पता है, कैसे निकालेंगे? सेम सवाल है, ट्राई करके देखिएगा। चलिए फटाफट बता दीजिए, चलिए जल्दी बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। आइए क्या करेंगे, बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक। स्टार्टिंग का दिशा नहीं पता, एक व्यक्ति 80 मीटर दिशा में चलने, 80 मीटर सीधा चलने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ता है। कौन से सीधा चला, कौन सी दिशा में सीधा चल रहा है व्यक्ति, नहीं पता। तो मान लीजिए कि वो व्यक्ति किसी दिशा में चलना प्रारंभ किया था, एक्स वाई जेड वाट कुछ भी मान लीजिए कि कोई दिशा में वो व्यक्ति चलना शुरू किया होगा, नहीं पता वो कौन सी दिशा था।
लेकिन इतना पता है कि 80 मीटर सीधा चला, उसके बाद दायां मुड़ा तो दायां लिखना है। फिर 20 मीटर चलने के बाद हुआ फिर से बायां मुड़ता है तो आपको केवल बायां लिखना है। 40 मीटर चलता है फिर बायां मुड़ता है तो बायां लिखना है। फिर 50 मीटर चलता है और अंत में बायां मुड़ता है तो आपको बायां लिख देनी है। फिर 40 मीटर चलता है और अंतिम में पता चला कि उसकी जो, उसका जो फेस है वो दक्षिण पश्चिम की ओर है। अंतिम में उसे ज्ञात हुआ कि उसका चेहरा दक्षिण पश्चिम की ओर है। फिर से मिला लीजिए, 80 मीटर चला दायां मुड़ा, 20 मीटर चलने के बाद बायां मुड़ा, बायां हमने लिख दिया। 40 मीटर चला फिर से बायां मुड़ा, फिर 50 मीटर चलता और अंत में बायां मुड़ता है, बायां आपने लिख लिया। और अंतिम में पता चला कि उसका चेहरा दक्षिण पश्चिम की ओर है तो दक्षिण पश्चिम आपने लिख दिया। यानी जो क्वेश्चन है उसको आपने शॉर्ट में लिख दिया। अब क्या करना है, एक दायां एक बायां खत्म हो जाता है तो आज ये काटते हैं उसको, एक दायां एक बायां खत्म, क्या बचा, दो बायां बचा। सर आपके पास दो बायां बचा, अंतिम का दिशा पता है, स्टार्टिंग का पूछा गया है, तो ये दो बायां चेंज हो जाएगा, यानी इसका नाम अब दो दायां हो गया, इसका नाम अब दो दायां हो गया। अब हमारा जो काम है वो इससे नहीं इससे होगा, यानी कि दक्षिण पश्चिम को दो बार दायां घुमा दीजिए, वही स्टार्टिंग दिशा को दर्शाएगा। तो कहिएगा ये है दक्षिण, ये है पश्चिम, यहां पर व्यक्ति का चेहरा है, अगर दो बार दायां घुमा दे तो क्या होगा, दिशा डायरेक्ट उल्टा हो जाएगा। दो बार दायां, देखिए दायां हाथ यही है ना, खुद को यहां रखिए तो दायां ये हो गया, तो दायां होगा तो डायरेक्ट इसका चेहरा उल्टा हो जाएगा, क्योंकि एक दायां में 90 घूमेगा तो यहाँ आएगा। अब दूसरा का दायां यहाँ से यहाँ होगा पूरा 180, क्योंकि बताए थे कि एक दायां या एक बायां मतलब 90 डिग्री, यहाँ दो दायां तो 90 90 180 डिग्री। बात है समझ में? तो व्यक्ति का चेहरा यहाँ पर आ जाएगा। अब इस दिशा को क्या कहिएगा, उत्तर पूरब, यानी कि व्यक्ति जिस तरफ फेस करके निकला था उस दिशा को उत्तर पूरब के नाम से जानते हैं। तो उत्तर पूरब इसका आंसर आ जाएगा, उत्तर पूरब आंसर इसका ए हो जाएगा। सेम सवाल पर आधारित एक और सवाल है, सेम क्वेश्चन है, आप इसका आंसर कमेंट में अगर आप हमें बता देंगे ना तो हमें बिल्कुल बिलीव हो जाएगा कि आज का सेशन आपके लिए बहुत अच्छा रहा। और इस तरह की रीजनिंग के पूरे टॉपिक का हम लोग छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करेंगे और शुरुआत हो चुका है, ठीक है। चलिए तो रहने देते हैं आज यहीं तक, है ना। फिर से मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टिंग ट्रिक के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। और हाँ, आपकी क्लासेज इस तरह की क्लास देखना है ना तो सुबह 8 बजे डेली जुड़िएगा रीजनिंग के लिए और दोपहर 1 बजे मैथ के लिए। टेक केयर, ठीक है।